जै भीम जै मोल्निवासी हाज हमारे बीच हैं मोल्निवासी करमचारी कल्यान महासंक्य राष्टिय अध्यक्स मोल्निवासी SS धम्मी जी समाज को चलाने में समाज को बनाने में समाज को आगे बढ़ाने में देश को बनाने में देश की समस्याइं सुल जाने में उसको समझना जरूरी है क्योंकि कोई भी करमचारियों की जो संस्ता है उसको तब तक समझना मुश्किल है जब तक करमचारियों का रोल समझ में ना है उनकी भून का समझ में ना है तो करमचारी जो होता है वो हमारी जो सरकारें होती हैं उनका आधार होता है जैसे सरकारों का काम है नीतियां बनाना और कानून बनाना फिर उनको लागू करना लोकल अथौर्टी है तो उनमें हम कांसलर बोलेंगे नकरनीगम है बगरा बगरा तो ये जो नीतियां मनाते हैं उनको लागू करने का जो काम है वो कर्मचारियों से होता है कर्मचारी समाज में रहता है सब कर्मचारी दफ्तर में भी रहता है तो उसको समाज की भी जानकारी रहती है दफ्तर की भी जानकारी रहती है सरकार क्या करने जा रही है क्यों करने जा रही है कैसे करना चाहती है उसका लक्ष क्या है कैसी नीतियां चाहती है वो सारी जानकारी कर्मचारी जो वर्ग होता है उसको रहती है और उसकी जो जानकारी है समाज से जो निकलती है वो कर्मचारी वर्ग इखटी करता है तो वो सारी जानकारी इखटी करके उसका विशलेशन्ट करना फिर उसका विशलेशन्ट करके वो समाज की समस्या कैसे सुल्या सकते हैं वो सारे के सुझाव जो है वो कर्मचारियों को देने होते हैं जो भी आकड़े हैं वो सब के सब उनका विसलेशन करना उनको इखटा करना फिर उनके आधार पर समस्या को पहचानना ये सब सारा काम जो है कर्मचारी वर्का होता है तो कर्मचा मुख्य तोर पे जो कर्मचारी है जो कर्मचारी वर्ग है जिसे हम आज की तारीक में केंदर सरकार में मल्टी टास्क जैसे जो कर्मचारी होता है MTS जिसको हम बोलते हैं मल्टी टास्क के स्थाफ जो पहले चप्रासी से सुरू होता था उस से लेकर के जो सबसे बड़ा सब्सक्राइब करें तो वहां तक जितना भी कर्मचारी वर्ग है इसकी जिम्मेदारी होती है कि वह सारे कानून नीतियों को लोगों के हित के लिए लोगों की समस्याइं सुल जाने के लिए उनको लागू करें और इसके लिए अपनी जो है सब की जिम्मेदारियां होती है सब की सबका रोल परवासित होता है सब की भून का परवासित होती है उसके हिसाब से हर किसी को अपने आपना जो है वह योगदान देना होता है अभी तक जो है हमारे देश में जितने भी राश्टी स्तर पर कर्मचारी संग्धन रहे हैं वह बहु बोलते हैं वो अपनी आम जो समस्या होती कर्मचारी वो इसको ले कर गाम करते हैं जो दूसरी संस्ता हैं जैसे जात्वाली संस्ता है कोई सदूल कास्ट की होगी कोई स्टी की होगी कई कहीं मानटी की होगी के ही च्सेतरवादि मांसिक्ता से भी बनती दरश्टिकोंड इसका से होती। और वहां भी जो जद्रोचारी का यह संस्ता है वहां भी जू जाती संधी श כषु क्यांसी अनुसीं और उनकी जो आम समस्या है, उसमें सबसे ज़्यादा जो प्रभावित वर्ग होते हैं, वो केवल न तो SC होते हैं, न ST होते हैं, न OBC होते हैं, न मानुर्टी होते हैं, नहीं कोई ब्यक्ति की अलग समस्या होते हैं, वो ज़्यादतर जो समस्या गिरस्त जो वर्ग है, कर्मच कोई भी कर्मचारी संग कर्मचारी संगधन राष्टी सतर पर नहीं है अपना छोटे समुव में हैं SCST का है तो उनको एक ही चिंता रहती है व Ев Agre Philip का प्रमोसन में रिजर्वेशन एक मुद्दा है मगर वो खाली रिजर्वेशन का मुद्दा नहीं है मगर संस्ता बनी है प्रमोसन में रिजर्वेशन के हिसाब से इसी तरीके से जैसे अगर जाती का भेदवा होता है तो किसी एक जाती के साथ नहीं होता बहुत सारे कर्मचा तो नौर्थ के होता है यह चैत्रवादी भी जो भैदवाव है जो मानसे हमारे देश में हैं तो उस पहचान के अने सर्वी भैदवा होते हैं इस ब्यापक दृष्ट्टी कोण्ट से जितने भी भैदवाव के कारण है उनको मिटाने के लिए उनका समधान करने के लिए और करमचारियों की जो भूमका है उसको ध्यान में रखते हुए एक संस्ता की आवस सकता थे अब इसमें सबसे ज़्यादा जो समस्या ग्रस्त समाज है वो सबसे ज़्यादा स्टी है उसके बाद सुडूल कास्ट है उसके बाद OBC की जो अज़ पिछड़ी जाती है वो हैं इसी तरह से अलफसंख्यक वर्ग में मुसल्मान है या माली जे आपका ईशाई है या सिख है उनमें जो पिछड़ी जाते हैं उनमें से जैसे समाज में वो सबसे ज़्यादे सम की समश्या हैं तो इसका मतलब यह बनता है कि राश्टी स्थर पर हो राज इस्थर पर हो हमें एक ऐसा ब्यापक कर्मचारी संग जो है वो चाहिए जो इन सब की समस्याओं को एक साथ लेकरके इनके समाधान पर काम कर सक pięk. तीसरी चीजा जो सबसे जादा ुसकी है, काम की वो यह aa जितने कर्मचारी समस्या हैं वह फारी समाधान को ले करके बनी हुई है आप जैसे आरक्षंड जो है उसका मुद्ण कोई से देखता है को पाल का से देखता हrie सिभी यह इस्ताइश समाधान नहीं है इस्ताइश समाधान वह हैं जो इन समस्यायों के कारण को मारे तो अगर जाती किसे जिल दो ख़ीर है उसके लड़ना चाहते हैं तो आपको जाती का ढड़्य ल fourteen चाढ़ lake को अनुटेन सब्सक्राइभ थो अगर उनाषाल प्रेदेव में तो प्रतनिद्र उन दो सुभर में रहात है ईस्तृत हैं तो उनकी सुझ्षा सुद्धरные सुलस्टी है कि जब सभी वर्गों के लोग बीरुक्रेशी में होंगे प्रशासन में होंगे तो वहां ऐसा नहीं होगा कि किसी एक जाती के बंदे को इतनी ताकत मिल जाए कि वो दूसरों के साथ बेदवाव कर सके तो वहां बिन बिन जातियों के जो है आनपातिक प्रतिनिदित के इसाम से अगर लोग होते हैं तो वहां जो है फिर वो बेदवाव करने की किसी की हिम्मत भी नहीं होगी और होगा भी चौथी बात यह है कि हमारे देश में आज तक भीरोक्रेसी को न्याए कायाले को, उस सरकार को प्रतिनिद्धित्व पूर्ण बनाने के लिए अभी तक देश में कोई कानून नहीं है पॉलिटिक प्रतिनिद्धित्ञ प्रतिनिद्धित्व कर लिए है पिपल्स रिप्र। cerve direntation एक्ट जो है जन-प्रतिनिद्धरेनित्व कानून हम जिसको अु लेकिन पुर्शासन में नियायपालिका में या सुरक्षाबनों में या पुलीश में इनको सभी जातियां सभी बढ़ी सभी छेत्र उनका आनपातिक प्रतिनिद्द्थ हो ऐसा कोई कानुन नहीं बना भी तक इस मुद्दे को लेकर के हमें पूरे देश में करमचारियों को त वो आये बेसक समाज के नाम पर, समाज के प्रतनिद्ध का जो अधिकार है, उसको इस्तमाल करके आये, सिक्छा में भी वो उसका इस्तमाल करता है, और भी तमाम योजनाव में वो उसका इस्तमाल करके समाज के नाम पर प्रतनिद्ध का दावा करता है, उसका लाव लेता है, लेकिन वो समाज के लिए त्यार करने के लिए तैयार नहीं है. तो यह जो चरितर है करमचारी का, इसकी वज़े वज़멍क है समाज को मार्ख दर्शन नहीं मिल पा रहा है. समाज जागरूप नहीं हो पा रहा है. और कर्मचारी वो वर्ग है जैसा मैंने शुरू में बताया, जिसको समाज का भी पता है, क्योंको समाज से आया है, समाज के संपर्क में भी रहता है, कम जादा, और उसको सरकारी तंद्र का भी पता है, कानूनों का पता है, नीतियों का पता है, वहाँ बैटे हुए जो लोग हैं उनके बारे में भी उसको पता है तो वो नीतिया बनाना कानून बनाना उनको लागू करना उनका समाज में कितना लाब जा रहा है कितना नहीं जा रहा है अगर समा सरकारी नीतियों का सही तरीके से लाव लोगों तक नहीं पहुँच रहा, उसके कारण भी उसको पता होता है, क्योंको वो सारी जानकारी वहाँ इखटी आती है, अगर किंद्र की सरकार है, तो पूरे देश से इखटी होती है, राज की सरकार है, सारी जिलों से इखटी होती है, और जिले में अगर वो करमचारी है तो सारे तैसीलों से सारे बलाक से सारे गाउं से इखटी होती है तो हर इस तर पर उसको पूरी जानकारी रहती है अगर वो समाज में यही सब जानकारी दे उनको समझाए तो समाज का जो सोचने का नजरिया है जो दरश्टी कोने वो असलियत के आधारित होगा यानि समाज जो है वह अभी जैसे कम जानकारी के कारण वह कुछ भी गलत सलत भावनाएं बना लेता है और उसको पता नहीं होता कि किस परिस्थिती में उसको क्या करना चाहिए शिकायत करनी है तो कहां करें कैसे करें और जिसके पास शिकायत लेके ज्याद लेकर के हमें एक राषटी इस तर पर करमचारियों के लिए एक इसकी जरूरत मेहसुस हुई और इसलिए हमने ये महासंग वनाया है, इसमें जो प्रात्मिक जो तौर पर जो लोग इसमें जुड़े हैं जिनको हम प्रात्मिक सदस्ट से कह सकते हैं या जिनको पहले चरण का जो हम ताकत हमारी मानमी जो ताकत है ये सब समाज के लिए त्याग करने की भावना से हमने इनको जोड़ा है क्योंकि ये जो महासंग है मूलिमासी कर्मचारी कल्यान महासंग इसका मुख्य जो सिद्धान्द है वो समाज के लिए त्याग करना है और ये समाज के लिए हुए पिछले बहुत सारे बार्गों में पहले उनको हमने जोड़ा है ताकि इस महासंग का जो वाता बरण है अंदर का वो समाज के लिए त्याग करने की भावना से प्रभावित रहे वुसी का नियंत्रण रहे और वैसे ही चरित्र के साथ हम काम करें तो इसलिए यह मुद् मिल्वासी देश में दो तरह की आबादी है कि वह आबादी है जिसके पुर्खे कालां은त्र में चाहे स्वा साल हमता पहले दो साल लिए हजार साल पहले बहार से आए है एक वह भर जिसकी संग्या बहुत जाद होगी तो दस प्रश्चत होगी और बाकी जो यहां की आबादी है भारत देश की जो जन संग्या है वो यहां की मुल्निवासी जो है वो नसल है वो मुल्निवासी लोग है उनके पुर्खे बाहर से नहीं आए और जैसा कि आपको अगर थोड़ा स आखावारों को देखेंगे टीवी पे देखेंगे यह पत्र गाएं पड़ेंगे जितनी-भी-भंकर-शमश्या की, वह भंझकर-शमश्या उन ही वर्ग की हैं, सारी समस्या इन के खाते में तो इसलिए ritब है यह जिरूरी है कि इस बर्ग के जो कर्मचारी उनको को संगठित किया जाए और उनके अपने भी जो समस्या हैं उनके इस्थाई समाधान के लिए काम किया जाए और जिस समाज से वो आते हैं उस समाज के लिए भी उनको त्याग बावना में लाकर गए और समाज के लिए उनको उतारा जाए ताकि वो समाज को भी मार्व बरसन कर उनकी तकलीफों को सुल्जाने में मदद करें उनकी तो इसलिए ये मुल्यमासी कर्मचारी कल्याण महासंग जो है वो नाम इसे साब से इसका बनाया गया